हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपसे बात करने चल रहे हैं हिंदू उत्तराधिकार प्रणाली के बारे में। हिंदुओं में उत्तराधिकार की क्या व्यवस्था थी उस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम जान लें कि हिंदू जो समाज था, हिंदू समाज में प्रारंभ में ऋग्वैदिक काल में तीन वर्णों की व्यवस्था थी, योद्धा, पुरोहित और सामान्य जन। आगे चल करके ऋग्वेद में ये उल्लेख मिलता है कि आदि पुरुष के मुंह से चार वर्ण उत्पन्न हुए, जिनको कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र कहा गया। इसका उल्लेख ऋग्वेद के पुरुष सूक्त के दसवें मंडल में प्राप्त होता है। तो इस प्रकार वर्ण व्यवस्था की शुरुआत और समाज की संरचना का उल्लेख ऋग्वेद से मिल जाता है। समाज में जो उत्तराधिकार की व्यवस्था थी वो इस प्रकार की थी कि समाज पुरुष प्रधान होता था, तो पिता की मृत्यु के पश्चात पुत्र प्राय उत्तराधिकारी बना करता था। अब उत्तराधिकार के बारे में बहुत सी ऐसी पुस्तकें हैं जो ऐसे शास्त्र हैं या जो हिंदू धर्म के ऐसे ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों से हमें क्या उल्लेख मिलता है उन प्रमाणों पर हम चर्चा करते हैं, जिससे कि हमारी चर्चा सार्थक हो। तो सबसे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि वो कौन से ग्रंथ हैं, कौन से स्रोत हैं जिससे हिंदू समाज के उत्तराधिकार के बारे में हम जान सकते हैं। देखिए, सबसे पहले जो स्रोत है वो है हमारा मनुस्मृति। इसके बाद याज्ञवल्क्य की जो स्मृति है, याज्ञवल्क्य स्मृति, उसके ऊपर लिखी गई विज्ञानेश्वर की टीका है मिताक्षरा। दूसरी पुस्तक है दायभाग जीमूतवाहन की, महाभारत। इसके अतिरिक्त कात्यायनी संहिता, बृहस्पति संहिता, इन संहिताओं में भी हमें हिंदू समाज के उत्तराधिकार के बारे में जानकारी मिलती है। मौर्य काल में लिखा गया अर्थशास्त्र भी हिंदू समाज के उत्तराधिकार के कानून के बारे में जानकारी देता है। हिंदू समाज के उत्तराधिकार कानून के बारे में दो ग्रंथ बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। एक है विज्ञानेश्वर की मिताक्षरा और दूसरा दायभाग जो जीमूतवाहन की रचना है। ज्ञानेश्वर की पुस्तक है, वो ये मानते हैं कि पुत्र का अधिकार पिता की संपत्ति पर जन्मता हो जाता है। पुत्र पिता की संपत्ति का उत्तराधिकारी होता है, जबकि दायभाग के लेखक जीमूतवाहन का मानना है कि पिता की मृत्यु के पश्चात ही पुत्र को संपत्ति का अधिकार मिलना चाहिए। तो ये दोनों अलग-अलग राय हैं इन दोनों नीतिकारों की, शास्त्रकारों की। वैसे समाज में जो दूसरा अन्य ग्रंथ है मनुस्मृति, मनुस्मृति कहता है कि पिता संपत्ति का अधिकारी होता था और पिता को यह भी अधिकार था कि वो अपने किसी पुत्र को संपत्ति से वंचित भी कर सकता था।
ओके, इसी तरह मनुस्मृति ये भी कहती है कि जो संपत्ति का स्वामी पिता है वो अपनी संपत्ति का बंटवारा अपने जीवित काल में ही पुत्रों में कर सकता है या उसकी मृत्यु के बाद उसके पुत्रों में संपत्ति को विभाजित किया जा सकता है। लेकिन यहाँ एक बात और कहते हैं, कहते हैं कि जो बड़ा पुत्र है उसको ज्येष्ठाधिकार प्राप्त होना चाहिए और इसी आधार पर भारत में बहुत समय तक बड़े पुत्र को ज्येष्ठाधिकार की व्यवस्था बनी भी रही, उसको संपत्ति का एक हिस्सा अतिरिक्त दिया जाता था। मनु कहते हैं कि बड़ा पुत्र अन्य पुत्रों को पालन, उन पुत्रों की देखरेख अपने पिता के रूप में करता है, इसलिए उसको इस संपत्ति का अधिकारी माना गया है। अब दूसरी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जो पुत्रियां हैं उनको कहीं भी संपत्ति का अधिकारी नहीं माना गया है। समाज ने बताया कि पुरुष प्रधान था, तो इसलिए पुत्र को ही संपत्ति का स्वामी माना गया। पुत्रियों के बारे में ये नीतिकार मौन है। ऐसा मानना है कि हिंदू शास्त्रकारों ने जो पुत्रियों को संपत्ति का अधिकार नहीं दिया उसके पीछे दो कारण रहे होंगे, क्योंकि स्त्रियां शादी के बाद दूसरे कुल में चली जाती थी और दूसरी बात, स्त्रियों को शादी के समय स्त्री धन के रूप में बड़ी मात्रा में धनराशि दे दी जाती थी। तो इस तरह से माना जाता था कि उनको भाइयों के लगभग धन की प्राप्ति हो गई है, तो संभवतः इसलिए पुत्रियों के अधिकार की व्यवस्था नहीं थी। वैसे स्त्री जो धन है उसके बारे में मनु कहते हैं कि महिलाओं को स्त्री धन का अधिकार है और महिलाएं छह प्रकार से जो धन अर्जित करती हैं वो स्त्री धन है। वो छह प्रकार से स्त्री धन की व्याख्या इस प्रकार कहते हैं कि महिलाओं को पिता के द्वारा, माता के द्वारा, भाई के द्वारा, अनुरागी पति के द्वारा जो भेंट दी जाती है वो स्त्री धन है। इसके अतिरिक्त विवाह के समय, अग्नि के फेरे के समय जो बंधु बांधवों द्वारा उपहार दिया जाता है वो स्त्री धन है। मनु जो स्त्री धन की और व्याख्या करते हुए कहते हैं कि विवाह के समय स्त्री को उपहार में स्वजनों के द्वारा जो उपहार मिलता है या वधु गमन के समय जो उपहार मिलता है वो भी स्त्री धन है। और स्त्री धन पर स्त्री का ही अधिकार होता है, उसे पति नहीं ले सकता। हाँ, यदि कोई विपत्ति का समय है तो स्त्री को अपने पति की धन से मदद करनी चाहिए। और मनु तो यहाँ तक कहते हैं कि स्त्री धन के ऊपर स्त्री का अधिकार होता है और उसके ना रहने पर उसकी पुत्री का अधिकार उस पर होता है या दौहित्र का अधिकार होता है, पुत्रों का अधिकार स्त्री धन पर नहीं होता। इसी प्रकार मनु ने यह भी व्याख्या की है कि जो पुरुष हैं, पुरुषों में जो संपत्ति का अधिकार प्राप्त किया होता है तो भाइयों का दायित्व है कि वो अपनी संपत्ति का चतुर्थांश अपनी बहन को दे। इस प्रकार महिलाओं के अधिकार की यह व्याख्या मनु ने की है। याज्ञवल्क्य स्मृति के रचनाकार याज्ञवल्क्य ने स्त्रियों के संपत्ति को माना है।
जब याज्ञवल्क्य ऋषि संन्यास में जाने लगे तो उन्होंने अपनी दोनों पत्नियों मैत्रायणी और कात्यायनी के बीच संपत्ति का विभाजन किया। इस प्रकार स्पष्ट है कि याज्ञवल्क्य भी स्त्री अधिकार को मान्यता देते हैं। इसी तरह कात्यायनी और बृहस्पति जो स्मृतकार हैं, उन्होंने भी स्त्रियों के संपत्ति के अधिकार को माना है। अब हम जानते हैं कि हिंदू समाज में विधवाओं को संपत्ति का क्या अधिकार था। मनु विधवाओं के संपत्ति के अधिकार को नहीं मान्यता देते। आगे चल करके जब हम पढ़ते हैं तो अभिज्ञान शाकुंतलम में भी ये उल्लेख मिलता है कि एक धर्मरत्न सेठ के मृत्यु के बाद उसकी पत्नी को संपत्ति के अधिकार की मान्यता राजा दुष्यंत भी नहीं देते। तो अभिज्ञान शाकुंतलम के समय तक विधवाओं को संपत्ति का अधिकार देने की व्यवस्था नहीं थी। यद्यप याज्ञवल्क्य ने पुत्र और प्रपौत्र के न होने की स्थिति में विधवाओं के संपत्ति के अधिकार को मान्यता दी है और इसी तरह दाय भाग के लेखक जीमूत वाहन ने भी ये माना है कि विधवा को अपने पति की संपत्ति का अधिकार होना चाहिए, लेकिन वो कहते हैं कि विधवा को संपत्ति का अधिकार केवल उपयोग के लिए होना चाहिए, उसे विनियोग के लिए नहीं, अर्थात उसकी बिक्री नहीं कर सकती। इस प्रकार विधवाओं के संपत्ति की व्यवस्था है। आज के संदर्भ में अगर हम देखें तो वर्तमान हिंदू कोर्ट में भी इसी प्रकार की व्यवस्था है। वर्तमान हिंदू कोड में पुत्र पुत्रियों को भी, इसके साथ साथ विधवाओं को भी अपने पति की संपत्ति में अधिकार माना गया है। तो ये है समाज में स्त्रियों के अधिकार की व्यवस्था कि संपत्ति में उनको किस प्रकार की अधिकार दिए गए थे। तो ये था हिंदू समाज में महिलाओं के संपत्ति के अधिकार की व्याख्या। मित्रों, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको सब्सक्राइब भी करेंगे, चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब करते रहें। आपका सहयोग इसी तरह मिलता रहे। धन्यवाद।